हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब। आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं इस बड़े से बॉक्स की, जिसके अंदर आपको मिलता है infinix का x1 neo laptop। काफी सुंदर सा बॉक्स है। पहली बार infinix का कोई laptop मैं यहाँ पर यूज कर रहा हूँ और कुछ इस तरीके का आपको मिलता है ये infinix का laptop. अब ये laptop मुझे infinix ने भेजा है, इसका मतलब ये बिल्कुल नहीं है कि कोई बायस्ड ओपिनियंस होंगे। सीधा सीधा बताऊंगा कि क्या अच्छा है क्या बुरा है, उसके बेसिस पे हम डिसाइड कर पाएंगे कि इस प्राइस में क्या ये बेस्ट है या फिर हमें किसी दूसरे laptop की तरफ देखना चाहिए। चलिए सबसे पहले ये सुंदर से बॉक्स को ही देख लेते हैं, इसमें क्या क्या आता है। तो laptop के बिना इसमें एक चार्जर आपको मिल जाएगा, 45 वोल्ट्स का PD Charger है, मतलब टाइप सी पोर्ट इसमें आपको मिलेगा। एक type C to type C cable है और यूजर मैनुअल आपको मिल जाएगा। कुछ बुकलेट्स हैं, उसी के साथ वारंटी कार्ड भी होगा इसी में। इस laptop को जब मैंने पहली बार बॉक्स से बाहर निकाला ना, तो मैंने फील किया यार कि काफी प्रीमियम सा फील होता है। अब एल्यूमिनियम बिल्ड इसमें दे रखी है, 1.24 केजीज का वेट है, पकड़ने में भी काफी मतलब हल्का सा है, कैरी करने में कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। और बिल्ड जैसे कि मैंने बताया अच्छी खासी दे रखी है। infinix के जितने भी फोन्स भी मैंने रिव्यू किए हैं ना, मैंने हमेशा आपको बताया है कि infinix बिल्ड क्वालिटी के मामले में हमेशा अच्छी चीज प्रोवाइड करता है। लुक एंड फील भी अगर देखें तो थोड़ा पर्सनल सी चीज है, आप डिसाइड कर सकते हैं कि आपको दिखने में कैसा लग रहा है, लेकिन मुझे तो लुक एंड फील भी यहाँ पर अच्छी ही लगी। अगर आप यहाँ पर देखेंगे laptop की साइड में जो बेजल्स हैं वो काफी पतले से दे रखे हैं, तो इस सब की वजह से भी ये काफी मॉडर्न सा दिखता है। थोड़ी विड्थ की बात कर लेते हैं तो ये 14.9 mm के करीब थिक है। आजकल के फोन ही 8 से 9 mm थिकनेस के साथ आते हैं, तो ये काफी स्लिम मुझे लगा। थोड़ा टेपर्ड डिजाइन है, इस तरफ थोड़ा पोर्ट्स आपको मिल जाएंगे, इस तरफ को आपको ज्यादा स्लिम फील होगा। पोर्ट्स की बात करें तो सारे जरूरी पोर्ट्स आपको इसमें मिल जाएंगे। laptop के दोनों तरफ पोर्ट्स दे रखे हैं, लेफ्ट साइड भी राइट साइड भी। लेफ्ट साइड आपको एक HDMI port दे रखा है, एक टाइप ए पोर्ट है और एक टाइप सी पोर्ट है जो कि चार्जिंग के लिए भी यूज होता है। ये वाला जो टाइप सी पोर्ट है ना, इसको आप डिस्प्ले आउट के लिए भी यूज कर सकते हैं। अब ये मैंने इसलिए बताया क्योंकि टाइप सी पोर्ट एक राइट साइड भी दे रखा है, लेकिन ये चार्जिंग के लिए आप यूज नहीं कर सकते और डिस्प्ले आउट के लिए यूज नहीं कर सकते। इसके बिना यहाँ पर मेमोरी कार्ड का स्लॉट भी दे रखा है, ईयरफोन जैक भी दे रखा है, एक टाइप ए पोर्ट इस तरफ भी दे रखा है और एक फिजिकल लॉक अगर आप लगाना चाहते हैं उसका ऑप्शन भी दे रखा है। अब इस laptop को ऑलरेडी मैं 3 दिन से यूज कर रहा हूँ और एक चीज जो मुझे बहुत ही अच्छी लगी ना इस laptop की, वो है इसका डिस्प्ले। मतलब ऐसा डिस्प्ले इस laptop में दे रखा है ना कि आपको बहुत हाई प्राइस में भी कई बार ऐसा डिस्प्ले नहीं मिलता। 14 इंच का IPS LCD display दे रखा है, एंटी ग्लेयर प्रोटेक्शन के साथ दिया हुआ है और फुल एचडी रेजोल्यूशन के साथ आता है। ब्राइटनेस यहाँ पर 300 निट्स की है और कलर्स की बात करें तो 100% sRGB cover कर रखा है। और मैं आपको बोल सकता हूं कि ये डिस्प्ले बहुत ही अच्छी है इस प्राइस रेंज के हिसाब से। इवन कीबोर्ड और ट्रैक पैड की बात करूं वो भी मुझे तो ठीक ठाक लगा यूज करने में। कीबोर्ड जब मैं प्रेस करता हूं ना तो ऐसे एक अच्छा सा फीडबैक भी आता है और पूरा ऐसे फील होता है, मतलब एक ट्रैवल जो है ना वो अच्छा खासा है। इवन जो कीज हैं वो बड़े साइज की हैं, छोटी नहीं है, तो आपको प्रेस करने में दिक्कत नहीं होती। और जो ट्रैक पैड का भी साइज है वो भी काफी बड़ा है।
अब ये सारे जेस्टर्स भी सपोर्ट करता है, जो भी विंडोज के जेस्टर्स हैं। बाकी अगर आप कीबोर्ड को देखेंगे तो एक पावर की आपको अलग से दी गई है, तीन यहाँ पर एलईडी इंडिकेटर्स दे रखे हैं, एक इनमें से यहाँ पर पावर की का है, एक कैप्सूल का है और तीसरा इंडिकेटर यहाँ पर एलईडी लाइट का है। अब इसमें एक यूनिक सी ये एलईडी लाइट भी दे रखी है, एक्चुअली दो एलईडी लाइट्स हैं जो कि कैमरा के लिए है, तो कैमरा की जब बात करेंगे तब मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा। बैटरी की बात कर लेते हैं, 50 वोट आवर की बैटरी आपको दे रखी है। मैंने इसको 3 दिन जितना यूज किया है, मुझे बैटरी बैकअप लगभग 6 से 7 घंटे का मिला है। अब 6 से 7 घंटे जो मैंने यूज किया, मैंने काफी हैवी मैं बोलूंगा यूज किया। उसका रीजन ये है कि एक एक्सटर्नल डिस्प्ले मैंने कनेक्ट कर रखा था, उसी के साथ मैंने एक ब्लूटूथ स्पीकर भी कनेक्ट कर रखा था और फुल ब्राइटनेस के ऊपर मैं यूज कर रहा था। बाकी अगर आप थोड़ा मॉडरेट यूसेज होगा, कम ब्राइटनेस भी यूज करेंगे तो इससे बेहतर भी मिल जाएगा। अच्छा, कीबोर्ड की बात की हमने, एक बहुत जरूरी चीज बतानी रह गई। कीबोर्ड जो है वो बैकलाइट के साथ आता है। अब ये बैकलाइट बहुत स्ट्रॉन्ग नहीं है लेकिन काम कर देती है। मतलब आप रात के टाइम ही यूज करेंगे बैकलाइट को, रात के टाइम बटन्स आपको दिख जाएंगे। इस शॉट में आप देख भी सकते हैं पूरे अंधेरे में कीज जो है आसानी से आपको दिख रही हैं। तो मुझे लगता है ये एक बहुत ही अच्छा एडिशन है, स्पेशली स्टूडेंट्स के लिए काफी ज्यादा काम की चीज हो सकती है। चलिए थोड़ी सी परफॉर्मेंस की भी बात कर लेता हूँ। इसमें आपको इंटेल का सेलेरॉन प्रोसेसर दे रखा है जो कि I three से ऑब्वियसली थोड़ा कम पावरफुल होता है, लेकिन जिस प्राइस रेंज में अगेन ये है और जिस ऑडियंस को यहाँ पर टारगेट किया गया है उसके हिसाब से मैं इसको ठीक ठाक बोल सकता हूँ। वीडियोस आप 4K तक प्ले कर सकते हैं इसके ऊपर, बहुत स्मूथ चल जाती हैं। और इसकी परफॉर्मेंस को और एनहेंस करने के लिए दो तीन एक्स्ट्रा चीजें ऐड कर रखी हैं, जैसे कि आठ जीबी की L P D D R four X आपको रैम मिल जाएगी जो कि अच्छी क्वालिटी की रैम है। उसी के साथ इसमें आपको स्टोरेज एस एस डी दे रखी है, और वो भी नॉर्मल एस एस डी नहीं, N V M E P C I three point zero based S S D है जो कि नॉर्मल एस एस डी से लगभग 5 गुना ज्यादा तेज होती है। तो वो आप एक्चुअली फील कर पाएंगे जब आप इसको यूज करेंगे। मतलब मैंने जितना यूज किया, एप्लीकेशंस बहुत जल्दी ओपन हो जाती हैं, बूट जब आप करते हैं तो कुछ ही सेकंड्स में ऑन हो जाता है। तो ये सब चीजें जो है वो एस एस डी की वजह से काफी तेज हो जाती हैं। कुछ और बेसिक चीजें आपको बता दूं, इसमें एक ही वेरिएंट आपको मिलेगा आठ GB RAM two fifty six S S D के साथ। ये laptop जो है वो प्री इंस्टॉल्ड विंडोज 11 के साथ आया था। डुअल बैंड वाईफाई का सपोर्ट इसमें दे रखा है, तो फास्ट वाईफाई आप यूज कर पाएंगे। ब्लूटूथ 5.2 का वर्जन दे रखा है। और बता दूं कि कूलिंग के लिए इसमें आपको एक फैन दे रखा है, नीचे आपको यहाँ पर मिलेगा, एयर वेंट्स भी मिल जाते हैं। और एक अच्छी चीज मुझे यहाँ पर लगी, अगर आप laptop को इस तरीके से किसी सरफेस पे रखते हैं ना, तो ये जो नीचे वाले स्पोर्ट्स हैं वो काफी बड़ी है, उसकी वजह से नीचे काफी जगह रहती है, तो कूलिंग अच्छे से होती रहती है। बेसिकली कूलिंग की प्रॉब्लम इसमें सोल्व कर रखी है काफी हद तक। तो बेसिकली परफॉर्मेंस में आपको कुछ ऐसा कंप्लेन करने वाला नहीं मिलेगा मेरे हिसाब से। लेकिन जो एक चीज कंप्लेन करने वाली मुझे मिली है वो इसके स्पीकर्स है। अब इसके स्पीकर्स, हालांकि दो स्पीकर्स दे रखे हैं दोनों साइड, लेकिन लाउडनेस बहुत ही कम है। मतलब इवन अगर आप मूवीज वगैरह देखेंगे तो मुझे लगता है ये स्पीकर्स काफी नहीं रहने वाले हैं। मैंने जितना इस laptop को यूज किया, या तो मैं मोस्टली ईयरफोन्स यूज कर रहा था इसमें, या तो मैंने एक ब्लूटूथ स्पीकर अटैच करके रखा था। तो आप समझ लीजिए कि आपको भी इनमें से कुछ करना ही पड़ेगा। स्पीकर जो है इसका कोई बहुत ज्यादा लाउड नहीं है। चलिए कैमरास की बात कर लेते हैं। मुझे लगता है वही चीज बची है।
अब कैमरा तो एक ऐसी चीज़ है जो कि किसी भी laptop में आपको ढंग के मिलते नहीं है, मतलब इवन अगर आप हाई एंड लैपटॉप्स की तरफ चल जाते हैं वहां पर भी कैमरास आपको एवरेज ही दिए जाते हैं। अब यहाँ पर भी कैमरा अगर आप देखेंगे, अगर आप बहुत अच्छी लाइटिंग में बैठे हैं, यहाँ पर जो एक सैंपल आप देख पाएंगे वहां पर अच्छी ठीक ठाक क्वालिटी आपको मिल जाएगी। तो वीडियो कॉल्स वगैरह आप ज्वाइन कर सकते हैं, उसमें कोई इतनी बड़ी प्रॉब्लम नहीं होगी। और ये जो एलईडीज दे रखी हैं उसकी भी बात कर लेते हैं। अब ये दिखने में तो बहुत अच्छी लगती है, लेकिन मुझे लगता है उतनी यूजफुल नहीं है। मतलब अगर आप बिल्कुल अंधेरे में बैठ के इनको यूज करेंगे तब शायद ये थोड़ा फायदा कर दे। अगर आपके रूम में थोड़ी सी भी कोई लाइट जल रही है तो ये एलईडीज आपको कुछ फायदा नहीं करने वाली है। तो चलिए, ये तो मैंने आपको पूरा एक्सप्लेन कर दिया इस laptop के बारे में, अपना एक्सपीरियंस भी बता दिया जितना मैंने यूज किया है। अब मैं बात करता हूं कि पच्चीस हजार में क्या ये सही है या किसी और laptop को आपको ले लेना चाहिए। मुझे लगता है पच्चीस हजार में ये जो चीजें आपको दे रहा है, जिसमें बिल्ड क्वालिटी आ जाती है, मतलब मेटल बिल्ड आ जाता है इसका, इसका डिस्प्ले आ जाता है जो कि मैंने आपको बताया कि बहुत ही अच्छा है। उसके साथ इसका कीबोर्ड माउस का जो पूरा एक्सपीरियंस मुझे लगा, मेरे हिसाब से एक अच्छा पैकेज है। जो एक दो कमियां थी वो मैंने आपको बता दी हैं। स्पीकर क्वालिटी यहाँ पर एवरेज है, कैमरास तो मोस्टली आपको हर laptop में ही एवरेज मिलते हैं। फिर भी इन सब को कंसिडर करते हुए भी पच्चीस हजार की प्राइस जब आप देखते हैं तो मुझे लगता है एक अच्छा laptop है। बाकी अगर कोई और क्वेश्चंस हैं, कुछ और बच गया है मैंने शेयर नहीं किया, वो आप नीचे कमेंट्स में पूछ सकते हैं। चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर दीजिएगा अगर आप ऐसी और वीडियोस देखना चाहते हैं, और वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक एंड शेयर भी कर दीजिएगा। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।